Hello viewers, welcome back to our channel Literature Sarthi. Viewers, अगर आपको ये वीडियो पसंद आई तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल Literature Sarthi को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। आज का हमारा जो टॉपिक है वो है संप्रेषण। संप्रेषण शिक्षण के लिए काफ़ी आवश्यक तत्व है। संप्रेषण के बिना शिक्षण कार्य संभव नहीं है। संप्रेषण के माध्यम से ही व्यक्ति अपनी बातों और विचारों, अभिव्यक्तियों को एक दूसरे से साझा करते हैं। किस किस चीज़ को करते हैं? बातों को, विचारों को, अभिव्यक्तियों को एक दूसरे के साथ साझा करते हैं। किसके माध्यम से? संप्रेषण के माध्यम से। संप्रेषण का अर्थ, संप्रेषण शिक्षा की रीढ़ की हड्डी है। बिना संप्रेषण के अधिगम और शिक्षण नहीं हो सकता है। संप्रेषण दो शब्दों से मिलकर बना हुआ है, सम और प्रेषण, अर्थात समान रूप से भेजा गया, समान रूप से भेजा गया। संप्रेषण को अंग्रेजी में हम कम्युनिकेशन कहते हैं। क्या कहते हैं? कम्युनिकेशन। जब तक कम्युनिकेशन नहीं होगा तो कोई भी चीज़ हम समझ नहीं पाएँगे। कम्युनिकेशन शब्द की उत्पत्ति लैटिन भाषा के कम्युनिस शब्द से हुए, जिसका अर्थ होता है सामान्य बनाना, अर्थात संप्रेषण का अर्थ सूचना, विचारों का आदान प्रदान करना है। इसकी परिभाषाएँ ई जी मेयर के अनुसार संप्रेषण से तात्पर्य एक व्यक्ति के विचारों तथा शक्तियों से, एक व्यक्ति के विचारों, एक व्यक्ति के विचारों और शक्तियों से दूसरे व्यक्तियों को परिचित कराने से है। ई जी मेयर ने कहा है संप्रेषण से तात्पर्य एक व्यक्ति के विचारों और शक्तियों से दूसरे व्यक्ति को परिचित कराने से है। थोड़ा थोड़ा समझ आ रहा हो आप। श्रीमती आर के के अनुसार संप्रेषण विचार विमर्श, विचार विमर्श की वह विधा है जिसके माध्यम से व्यक्ति व्यवस्थित और तर्कसंगत विचार सम्मति को ग्रहण कर अपना मार्गदर्शन करता है। लुइस ए एलन के अनुसार, लुइस ए एलन के अनुसार संप्रेषण अर्थों का एक पूल है। अर्थों का क्या है? एक पूल है जिसमें कहने, सुनने तथा समझने, कहने, सुनने, समझने की व्यवस्थित तथा सतत प्रक्रिया रहती है।
ये लुइस ने कहा है। एंडरसन के अनुसार संप्रेषण एक गत्यात्मक प्रक्रिया है, गत्यात्मक, जिसमें व्यक्ति चेत, चेतनातया तथा अचेतनातया दूसरों के संज्ञानात्मक ढांचे को सांकेतिक रूप से उपकरणों, साधनों से प्रभावित करता है। हर्बर्ट के अनुसार शिक्षण का प्रमुख कार्य है विचारों, तथ्यों, सूचनाओं को शिक्षार्थियों तक पहुंचाना। डॉक्टर कुलश्रेष्ठ के अनुसार संप्रेषण एक गत्यात्मक उद्देश्यपूर्ण प्रक्रिया है। इसमें सूचनाओं तथा विचारों का संप्रेषण एवं ग्रहण करना लिखित, मौखिक संकेतों के माध्यम से होता है। लिखित होता है, मौखिक होता है तथवा संकेतों के माध्यम से होता है। ये तो अभी बात हुई हमारी इसकी परिभाषा की। अब संप्रेषण के जो प्रकार हैं वो कितने प्रकार हैं? काइंड्स ऑफ कम्युनिकेशन। तो संप्रेषण के दो प्रकार होते हैं, शाब्दिक एंड अशाब्दिक। शाब्दिक संप्रेषण क्या होता है? शाब्दिक संप्रेषण में सदैव भाषा भाषा का प्रयोग किया जाता है और शाब्दिक संप्रेषण भी दो प्रकार के होते हैं। भाषा का प्रयोग किया जाता है और दो प्रकार के होते हैं, मौखिक एवं लिखित। मौखिक और लिखित संप्रेषण, ये शाब्दिक संप्रेषण के प्रकार है। मौखिक क्या होता है? मौखिक संप्रेषण एक ऐसा संप्रेषण होता है जिसमें हम मौखिक रूप से सूचनाओं का आदान, मौखिक रूप से हम सूचनाओं का आदान प्रदान करते हैं। इस बीच संदेश भेजने वाला वह संदेश ग्रहण करने वाला, जो भेजने वाला है और जो ग्रहण करने वाला है, रिसीवर, सेंडर और रिसीवर दोनों ही संदेश भेजने वाला और संदेश प्राप्त करने वाला दोनों ही आमने सामने होते हैं। इसमें हम प्रयोग कर सकते हैं टेलीफोन, टीवी आदि के द्वारा पाठ के साक्षात्कार पर चर्चा, परिचर्चा, कहानी आदि के माध्यम से विचारों की अभिव्यक्ति की जाती है। यह अनौपचारिक होता है, यह औपचारिक नहीं होता है। क्या होता है? अनौपचारिक। कौन सा संप्रेषण? संप्रेषण मौखिक। लिखित संप्रेषण में क्या होता है? लिखित संप्रेषण में व्यक्ति लिख संदेश भेजता है, लिखकर संदेश भेजता है और संदेश भेजने वाला तथा प्राप्त करने वाला यानी कि सेंडर और रिसीवर प्राप्त करने वाला पास लिखित रूप से रहते हैं और खर्च भी इसमें कम होता है। कौन से में? लिखित संप्रेषण में। लिखित संप्रेषण में पत्र व्यवहार, बुलेटिन, गृह पत्रिकाएं, प्रतिवेदन आदि का उपयोग किया जाता है। ये इसके उदाहरण हैं।
अभी हमने शाब्दिक संप्रेषण की बात करी, ये दो प्रकार के होते हैं, लिखित और मौखिक। अब हम अशाब्दिक संप्रेषण की बात करेंगे। आप अशाब्दिक संप्रेषण के अंतर्गत वाणी से और आँखों से किया जाता है, या तो बोलकर किया जाता है या आँखों से। इसके अंतर्गत आते हैं हमारे वाणी या ध्वनि संकेत संप्रेषण। इसके अंदर वाणी या ध्वनि संकेत संप्रेषण, इसमें विचारों, भावनाओं की अभिव्यक्ति छोटे छोटे समूह में आमने सामने रहकर वाणी द्वारा की जाती है। जैसे क्लास में बच्चे होते हैं, आमने सामने रहकर बोलते हैं, जैसे कि वार्ता के बीच में हो या हाँ हूँ ही या मुँह से सीटी बजाना आदि हमारा वाणी वाले इसमें आता है, वाणी या ध्वनि संकेत संप्रेषण में। वाणी या ध्वनि, अगर हम करते हूँ हाँ कुछ भी करते हैं। स्पर्श करके, स्पर्श के माध्यम से व्यक्ति अपनी भावनाओं और विचारों को अभिव्यक्त करने में सफल हो जाते हैं। जैसे हाथ मिला मिला, मिलाते हैं तो पता चलता है कि दोस्तों का हाथ है या दुश्मनी का, या मायके स्पर्श का प्यार या दोतक। मीन्स स्पर्श से हमें पता चल जाता है कि ये इससे भी क्या होता है, स्पर्श के माध्यम से भी भावनाओं का आदान प्रदान होता है। अगला है संप्रेषण के सिद्धांत, प्रिंसिपल्स ऑफ कम्युनिकेशन। कोई भी व्यक्ति अपने विचार, भावना या किसी संप्रत्य को किसी भी दूसरे व्यक्ति को व्यक्त करता है, अतः संप्रेषण द्विपक्षीय प्रक्रिया है, एक पक्ष के द्वारा नहीं होता है। इसमें दो लोगों का होना आवश्यक है। संप्रेषण, इसमें रिसीवर भी होना आवश्यक है, सेंडर और रिसीवर दोनों ही आवश्यक हैं। संप्रेषण के प्रमुख सिद्धांत निम्नलिखित हैं। संप्रेषण के सिद्धांत में पहला सिद्धांत है हमारा सजगता का सिद्धांत। संप्रेषणकर्ता और संप्रेषण ग्रहणकर्ता यानी कि सेंडर और रिसीवर करने वाला व्यक्ति संप्रेषण क्रिया के सहज समय सहज रहते हैं। यदि किसी क्रिया में कोई एक व्यक्ति सहज नहीं रहता तो संप्रेषण क्रिया पूरी नहीं होती। इसमें दोनों को ही सहज रहना पड़ता है, तो इसको बोलते हैं सजगता का सिद्धांत। योग्यता का सिद्धांत। योग्यता के सिद्धांत के अंतर्गत संप्रेषण करने वाले दोनों व्यक्ति योग्य होने चाहिए। इसका नियम कि दोनों व्यक्ति क्या होने चाहिए, योग्य होने चाहिए। यदि कक्षा में अध्यापक अपने विषय में योग्य नहीं है तो वह कक्षा में संप्रेषण करते समय उचित भूमिका नहीं निभा सकते। तो यानी कि संप्रेषण योग्यता विधि में दोनों पक्ष क्या होने चाहिए, योग्य होना चाहिए। सहभागिता का सिद्धांत।
संप्रेषण द्विपक्षीय प्रक्रिया है, अतः संप्रेषणकर्ता और ग्रहण करने वाले दोनों के मध्य सहभागिता होनी चाहिए। अगर दोनों के मध्य सहभागिता नहीं होगी तो द्वि जो संप्रेषण प्रक्रिया है ये पूरी नहीं हो सकती है। कौन सी वाली संप्रेषण प्रक्रिया? सहभागिता का सिद्धांत के आधार। उचित सामग्री का सिद्धांत। संप्रेषण में सबसे महत्वपूर्ण ध्यान देने वाली बात है उचित सामग्री होनी चाहिए। उचित सामग्री होनी चाहिए जो संप्रेषण होनी चाहिए, क्योंकि जो संप्रेषण के उद्देश्य, संप्रेषण परिस्थितियों तथा माध्यम से मेल खाती हो, इस तरह की होनी चाहिए, जिसके, जिससे विद्यार्थियों के स्तर, योग्यताओं, क्षमताओं तथा संप्रेषण कौशलों को ध्यान में रखकर चलती हो। संप्रेषण माध्यम का सिद्धांत। संप्रेषण माध्यम जितना अधिक उपयुक्त और सशक्त होगा, जितना अधिक उपयुक्त और सशक्त होगा कौन सा संप्रेषण माध्यम, संप्रेषण धारा प्रवाह का उतना ही उचित रहेगा। पृष्ठ पोषण सिद्धांत। पृष्ठ पोषण सिद्धांत के अंतर्गत संप्रेषण प्रक्रिया में पृष्ठ पोषण प्राप्त करना अति आवश्यक है। पृष्ठ पोषण सिद्धांत में पृष्ठ पोषण प्राप्त करना अति आवश्यक है, जिसके माध्यम से हम अपने संप्रेषण को और अधिक प्रभावशाली बना सकते हैं। सहायक तथा बाधक तत्वों का सिद्धांत। संप्रेषण क्रिया में ऐसे तत्व परिस्थितियाँ कार्य करती हैं जो सहायक एवं बाधक भूमिका निभाने में जुट जाते हैं, जैसे शोरगुल, प्रकाश की कमी, ये एक बाधक भूमिका निभाते हैं। प्रकाश की कमी, सुनने देखने में आने वाली कमी आदि चीज़ें। संप्रेषण प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले कारक कौन-कौन से फैक्टर हैं जो इसको प्रभावित करते हैं, तो वो फैक्टर्स हैं हमारे छात्र। संप्रेषण प्रक्रिया में छात्र हैं, शिक्षक के उद्देश्य हैं, शिक्षक का व्यक्तित्व है। छात्र, शिक्षक के उद्देश्य, शिक्षक का व्यक्तित्व, विषय वस्तु का चयन, विषय वस्तु का चयन, पाठ योजना का निर्माण, छात्र, शिक्षक के उद्देश्य, शिक्षक का व्यक्तित्व, विषय वस्तु का चयन, पाठ योजना का निर्माण, उचित शिक्षण विधि एवं सहायक सामग्री, व्यक्तिगत भिन्नताओं का ध्यान, कक्षा का वातावरण, मानसिक एवं शारीरिक स्वास्थ्य, सहसंबंध पर आधारित और सीखने हेतु प्रेरणा। ये सारी जितने भी हमने ये पॉइंट आपको बताए हैं, ये हमारे क्या हैं, घटक हैं किसको संप्रेषण प्रक्रिया को प्रभावित करने वाले घटक। कौन कौन से हैं? छात्र है, शिक्षक के उद्देश्य, शिक्षक का व्यक्तित्व, विषय वस्तु का चयन, पाठ्य योजना का निर्माण, उचित शिक्षण विधि एवं सहायक सामग्री, व्यक्तिक विभिन्नताओं का ध्यान में रखना, कक्षा का वातावरण, शारीरिक मानसिक स्वास्थ्य, सह संबंध पर आधारित और सीखने हेतु प्रेरणा। तो ये सारे पॉइंट हैं हमारे इसके जो प्रभावित करते हैं संप्रेषण प्रक्रिया के कारक के घटक। संप्रेषण की समस बाधाएँ और समस्याएँ। कम्युनिकेशन में कौन सी बैरियर्स होते हैं और प्रॉब्लम्स होते हैं उसके बारे में। तो इसमें जो सबसे पहला जो है वो पर्यावरणीय बाधा। विद्यालय के आसपास व्यावसायिक सिनेमा, रेडियो, टीवी के कार्यक्रम और अन्य संचार प्रक्रिया होने के कारण विद्यार्थी की कक्षाओं में उपस्थित होकर के बाहर चले जाते हैं। इसी प्रकार क्या करते हैं वो उपस्थित होते हैं कक्षा में और उसके बाहर चले जाते हैं। इसी प्रकार विद्यार्थी अपनी पाठ्य पुस्तक की पढ़ने की अपेक्षा उपन्यास, कहानी पढ़ने में अधिक रुचि लेते हैं। वो अपनी किताब नहीं पढ़ेंगे लेकिन इन चीज़ों को पढ़ेंगे। दिवा स्वप्न। शिक्षण की प्रक्रिया में अन्य बातों की अपेक्षा दिवा स्वप्न भी भ्रामकता उत्पन्न करते हैं। यदि कक्षागत संचार प्रक्रिया अरुचिपूर्ण एवं नीरस हो जाए तो विद्यार्थी अपने भूतकालीन या भावी मनोरंजन अनुभव के काल्पनिक विचारों में लीन हो जाते हैं, वो अपनी दुनिया में ही खो जाते हैं। आपने देखा होगा कि जब हम कभी बच्चों को पढ़ाते हैं तो कुछ बच्चों का ध्यान कक्षा में नहीं होता है, वो कुछ अपनी ही दुनिया में सोचने लग जाते हैं। तो इसको हम क्या कहते हैं, दिवा स्वप्न। शारीरिक असुविधा, शिक्षण अधिगम की प्रक्रिया, शिक्षण अधिगम की संचार प्रक्रिया में यदि शारीरिक असुविधा हो रही हो तो संप्रेषण क्रिया प्रभावित होती है। जैसे असुविधापूर्ण बैठने की व्यवस्था, बैठने की व्यवस्था ठीक ना हो, प्रकाश की व्यवस्था, शुद्ध पानी की व्यवस्था ना हो। अगर बैठने की व्यवस्था सही नहीं है, प्रकाश की व्यवस्था सही नहीं है, पानी की व्यवस्था सही नहीं है, तो इससे शारीरिक असुविधा उत्पन्न हो जाती है। संप्रेषण के आवश्यक तत्व। संप्रेषण के नौ आवश्यक तत्व होते हैं।
संप्रेषण संदर्भ। संदर्भ के अंतर्गत आते हैं भौतिक, मनोवैज्ञानिक, सामाजिक और समय संदर्भ। पहला तो हो गया हमारा संप्रेषण संदर्भ। नेक्स्ट, संदेश का स्रोत। संदेश का स्रोत क्या है? संदेश माध्यम, संकेत या प्रतीक, इनकोडिंग, डिस्कोडिंग, पृष्ठपोषण, संदेश ग्रहणकर्ता। ये सारी चीज़ें हमारी क्या हैं? मुख्य संप्रेषण प्रक्रिया के मुख्य तत्व हैं। कौन कौन से? संदर्भ, संकेत, संदेश का स्रोत, संदेश माध्यम, संकेत, इनकोडिंग, डिकोडिंग, पृष्ठपोषण और संदेश ग्रहणकर्ता। संप्रेषण का महत्व क्या है? शिक्षा एक विकास की प्रक्रिया है जिसका संपादन कक्षा शिक्षण में किया जाता है। शिक्षा प्रक्रिया की इकाई कक्षा है। शिक्षा प्रक्रिया की इकाई क्या है? कक्षा है। शिक्षण की प्रक्रियाओं का संचालन संप्रेषण प्रवाह से किया जाता है। शिक्षण क्रियाओं का संचालन संप्रेषण प्रक्रिया संप्रेषण प्रभाव से किया जाता है। शिक्षण को अंतः प्रक्रिया मानते हैं। संप्रेषण प्रभाव भी अंतः प्रक्रिया, शिक्षण और संप्रेषण दोनों ही अंतः प्रक्रिया को क्या करती हैं? प्रोत्साहित करती हैं। कक्षा में, कक्षा के संप्रेषण में शाब्दिक संप्रेषण और शाब्दिक संप्रेषण तथा लिखित संप्रेषण तीनों प्रभावों को प्रयुक्त किया जाता है। इसके अतिरिक्त अशाब्दिक संप्रेषण अथवा हाव भाव से शिक्षक अपनी अभाव तथा अनुभूतियों की अभिव्यक्ति करता है। इस प्रकार कक्षा संप्रेषण में शाब्दिक तथा अशाब्दिक प्रक्रिया अंतः प्रक्रिया का संपादन किया जाता है, जिससे कक्षा में सामाजिक भावात्मक वातावरण का सर्जन किया जाता है और शिक्षार्थी उसमें सीखने के अनुभव प्राप्त करते हैं, जिससे शिक्षार्थियों के व्यवहार में अपेक्षित परिवर्तन किए जा सकते हैं। व्यूअर्स, I hope आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई होगी तो लाइक कर दीजिए और मेरे चैनल Literature Sarthi को सब्सक्राइब भी कर दीजिए। तो मिलते हैं तब तक के लिए नेक्स्ट वीडियो में। Okay, take care, bye bye.